Good morning students, welcome to English Pur class. Friends, English Pur class में आप सबका स्वागत है। Friends, no degree is going on, degree चल रहा है और degree का आज आपका एलेवेंथ क्लास नंबर एलेवेंथ है और आपका लास्ट क्लास होगा। ओके फ्रेंड्स, अभी तक हम लोगों ने क्लास वन से लेकर क्लास टेन तक एक से बढ़कर एक structures, concept, positive, comparative, superlative degree के डिफिनीशन, लैटिन एडजेक्टिव, बहुत सारा कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़ लिया और सीख लिया। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप उस क्लास को ज्वाइन नहीं किए हैं तो मैंने इसका लिंक सबके सब इस क्लास में दे दिए हैं, प्लेलिस्ट भी बना दिया, आप जाकर प्लेलिस्ट जरूर देखिएगा, आपको पता चलेगा कि मैंने degree में कैसे कैसे कंसेप्ट्स आपको बताए हैं। ओके फ्रेंड्स, आज का जो क्लास होने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हम लोग कॉमन एरर पढ़ रहे हैं। इसमें आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा जो अभी तक दस क्लास चले हैं। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। स्टार्टिंग में सबसे पहले देखिए यहाँ रूल लिखा हुआ है, लेस लिखा है, लेसर लिखा है। ओके, तो लेस के बाद हमेशा then का प्रयोग किया जाता है, जबकि लेसर के बाद हमेशा ऑफ का प्रयोग किया जाता है। यह हमेशा आपको ध्यान रखना होगा। जैसे this question is less difficult to that, तो यह गलत हो जाएगा। इस तरह से लिखना होगा this question is less difficult than that, मतलब यह क्वेश्चन उस क्वेश्चन से थोड़ा कम डिफिकल्ट है, है ना। लेस का मतलब कम होता है। अब this is lesser than the two evils, गलत हो जाएगा sentence. This is lesser of the two evils, मतलब वह यह जो है उन दो बुराइयों से क्या है, कम है। तो आपको ध्यान देना है, लेसर के बाद ऑफ का प्रयोग होता है और लेस के बाद then का प्रयोग होता है। यह कॉन्सेप्ट है। अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओल्ड लिखा है, ओल्डेस्ट लिखा है, एल्डर लिखा है, एल्डेस्ट लिखा है। ओके, तो लिखा है ओल्डर ओल्डेस्ट का प्रयोग एज बताने के लिए किया जाता है, ध्यान देना है। जब भी ओल्डर आएगा, ओल्डेस्ट आएगा तो एज को क्या करेगा, डिनोट करेगा। जबकि एल्डर और एल्डेस्ट का प्रयोग फैमिली रिलेशन को, है ना, फैमिली रिलेशन के लिए किया जाता है, आपको ध्यान देना है। अब कैसे होगा, ध्यान देना है। जैसे he is my older brother, तो रॉन्ग हो जाएगा, ओल्डर ब्रदर नहीं हो सकता। क्या होगा sentence, he is my elder brother. अब लिखा है this tree is elder than that, तो गलत हो जाएगा। This tree is older than that, मतलब यह पेड़ जो है उस पेड़ से क्या है, थोड़ा ज़्यादा दिन का है। Ramesh is older than, Ramesh is older than Suresh, माने रमेश सुरेश से क्या है, थोड़ा ज़्यादा एज में है। तो इस तरह के आपको कंसेप्ट ध्यान देना। अब आइए आगे और रूल बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम लोग देखेंगे। अब यह जो कंसेप्ट है बहुत बार परीक्षा में हर competition में आ चुका है। मैं खुद बीएड का एग्जाम देने गया था एंट्रेंस में, तो यहाँ से क्वेश्चन आया हुआ था, आपको ध्यान देना है। टीचर में भी यह क्वेश्चन आता है। लिखा है L A T R later, यहाँ लिखा है L A double T R later. तो अब देखिए आपको ध्यान देना है कि लेटर और लेटेस्ट, मतलब एक यह लेटर और एक लेटेस्ट, का प्रयोग जो है टाइम को बताने के लिए किया जाता है। अब आप समझ गए होंगे कि यह क्या मतलब, मतलब एक लेटर और लेटेस्ट का यूज जो है किसके लिए किया जाता है, टाइम को, जबकि डबल टी ई आर और लास्ट का प्रयोग क्रम ऑर्डर को बताने के लिए किया जाता है, ठीक है ना। तो लेटर जैसे आपको ध्यान देना है, he came later than you, तो यह गलत हो जाएगा क्योंकि आपको टाइम बताने मतलब वह आप आया आपके बाद, तो टाइम को दिखाने के लिए L A T E R लिखना पड़ेगा। ओके, तो इस तरह से आपका हो जाएगा लेटर का यूज। जब भी अगर दो व्यक्ति से कंपैरिजन करेंगे तो इस लेटर का यूज करेंगे। ओके, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है this is the latest news, यह सही है क्योंकि टाइम की बात हो रही है, यह सबसे हाल फिलहाल का न्यूज है। Who was the latest student to enter the class, गलत हो जाएगा। Who was the last student to enter the class, latest नहीं हो सकता है, लास्ट मतलब क्लास में जो लड़का इंटर किया वह कौन था, यह क्वेश्चन आया। अब आपको नोट ध्यान देना है, फॉर्मर का प्रयोग, फॉर्मर का प्रयोग के पहले latter L A double T R का प्रयोग किया जाता है। अर्थ में क्या आता है, फॉर्मर का प्रयोग के पहले एवं लेटर का प्रयोग के बाद के अर्थ में किया जाता है। समझ गए, फॉर्मर का मतलब होता है के पहले और लेटर का मतलब होता है के बाद के अर्थ में क्या आता है। एग्जाम्पल दिया हुआ है, लिखा है Chandan and Navneet are friends, Chandan और नवनीत फ्रेंड्स हैं। ओके, द फॉर्मर मतलब पहला, इज डॉक्टर, पहला डॉक्टर है, but the latter is an engineer. इसका मतलब जो पहला चंदन वो डॉक्टर है और नवनीत जो है वो बाद वाला इंजीनियर है। यहाँ कॉन्सेप्ट वही समझाया गया, ठीक है फ्रेंड्स। अब चलिए हम लोग देखते हैं फर्स्ट और फॉर्मस्ट का यूज कहाँ करते हैं। तो फर्स्ट का ऑर्डर बताने के लिए किया जाता है एवं फॉर्मेस्ट का प्रयोग मोस्ट नोटेबल, प्रधान, सर्वोत्तम, श्रेष्ठ के लिए किया जाता है। ओके, जैसे Nehru was the foremost PM of India, तो गलत हो जाएगा sentence. Nehru was the first PM of India, Nehru Bharat के प्रथम प्रधानमंत्री थे। तो इस तरह से बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा। जैसे Mahatma Gandhi was the first leader of his time, गलत हो जाएगा। फॉर्मस्ट मतलब नोटेबल, प्रधान होना चाहिए, श्रेष्ठ, अपने ज़माने के सबसे प्रधान, सबसे श्रेष्ठ, फॉर्मस्ट लिखेंगे। आपको ये कंसेप्ट को याद रखना पड़ेगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं आगे क्या है, बहुत देखिए नेक्स्ट रूल लिखा है, यदि दो ऐसे कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री के एडजेक्टिव को किसी कंजंक्शन से जोड़ना हो जिनमें एक रेगुलर या इरेगुलर फॉर्मेशन पर आधारित हो तथा दूसरा मोर मस्ट पर आधारित हो, तो पहले रेगुलर या इरेगुलर वाले कंपैरेटिव या सुपरलेटिव को रखा जाता है तथा बाद में मोर और मस्ट एडजेक्टिव को रखा जाता है। ये आपको ध्यान देना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा फिर से आप अगर इस क्लास को रिपीट कर लेंगे, सुन लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। फिलहाल मैं आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझा देता हूँ। जैसे लिखा है he is more handsome and taller, तो गलत हो जाएगा।
क्योंकि आपको क्रम वाइज रखना है। तो he is taller and more handsome than, मतलब पहले आपको वन सिलेबल वाला रखना है, उसके बाद मोर और मोस्ट वाला रखना है। इस तरह को, इस तरह से चीज़ आपको ध्यान देना है। जैसे यहाँ लिखा है he is more beautiful and taller than, तो गलत हो जाएगा। He is taller and more beautiful, है ना, ब्यूटीफुल देन नेहा, तो she is taller and more beautiful. तो आपको इस तरह से concept ध्यान रखने पड़ेंगे कि जब भी मोर मस्ट आएगा और टॉलर आता है तो सबसे पहले इस चीज़ का यूज करते हैं, उसके बाद इस चीज़ का यूज करते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब चलिए देखिए नीचे लिखा हुआ है शी इज मस्त, तो गलत हो जाएगा, है ना, और वाइजेस्ट, तो सबसे पहले आपको वाइजेस्ट लेना है, उसके बाद मोस्ट ब्यूटीफुल लेना है, है ना। आप इसमें क्या सीख रहे हैं, जो मोर मोस्ट आता है, मोर आता है, मोर आता है कंपैरेटिव, मोस्ट आता है सुपरलेटिव, उसको बाद में लेते हैं। जब भी अगर आता है वाइजेस्ट या टॉलर तो उसको पहले लेते हैं। तो इस तरह सेंटेंस सही हो जाएगा। जैसे he is more handsome and more intelligent, ये दोनों एक लेवल का है तो सही है। लेकिन यहीं पर देखिए यहाँ मोर है, आ, क्या है, मोर हैंडसम हो गया एंड एंड इंटेलिजेंट देन, तो गलत हो जाएगा। इस तरह से नहीं हो सकता है, क्योंकि इंटेलिजेंट के पहले भी मोर लगा होना चाहिए। He is more handsome and more intelligent than Dhananjay. तो इस तरह का concept आपको ध्यान रखना है। ओके फ्रेंड्स, चलिए अब आगे हम लोग रूल लिखा हुआ है, नेक्स्ट रूल लिखा हुआ है, यदि एक पॉजिटिव degree एक कंपैरेटिव degree के वाक्य को जोड़ना हो तो दोनों के लिए वाक्य स्पष्ट कर देना चाहिए।
नेक्स्ट देख लेते हैं।
जो यहाँ लिखा हुआ है he is as good as you, सही है। अब he is wiser than you भी सही है, लेकिन नीचे जो लिखा हुआ गलत है, he is as good and wiser than you, तो गलत हो जाएगा, क्योंकि इधर पॉजिटिव हो गया इधर कंपैरेटिव हो गया। तो इस concept को आपको ध्यान रखना है कि he is as good as you होना चाहिए था, वाइजर नहीं होना चाहिए, या इस तरह का सेंटेंस होना चाहिए था he is wiser than you. अब आइए हम लोग आगे concept सीख लेते हैं। लिखा हुआ है किसी वाक्य में डबल कंपैरेटिव या डबल सुपरलेटिव का प्रयोग नहीं किया था। यह बहुत इंपॉर्टेंट रूल है। देखिए क्या कह रहा है, जैसे ही इज मोर वाइज, तो यहाँ आप कंपैरेटिव हो गया है तो ऑलरेडी मोर यहाँ नहीं होना चाहिए देन रमेश, तो सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। क्या होना चाहिए, he is wiser than Ramesh. चूँकि यह वाइजर खुद कंपैरेटिव है तो उसके पहले मोर का यूज नहीं कर सकते हैं। अब नीचे लिखा हुआ है रिया इज द मोस्ट और टॉलेस्ट, तो दो दो सुपरलेटिव हो गया, तो इस तरह का सेंटेंस गलत हो जाएगा। यहाँ लिखा जाएगा Jaya is the tallest girl in the class, Jaya सबसे क्या है लंबी लड़की है क्लास में, जया क्लास में सबसे लंबी लड़की, इस तरह का हिंदी हो जाएगा। जैसे लिखा है he is the most strongest, तो गलत हो जाएगा, he is the strongest of all, वह सबसे तेज है, इस तरह के Hindi. The Ganga is the गलत हो जाएगा, the Ganga is the longest of all rivers.
जो भी रिवर्स है, जो भी नदियां हैं, वो सबसे लंबा क्या है, लंबी गंगा है। इस तरह से आपको कंसेप्ट समझना चाहिए। अब देखिए नोट लिखा है सुपरलेटिव के साथ अदर या और इल्स का प्रयोग नहीं किया जाता है। जैसे she is the most beautiful of all other girls, तो गलत हो जाएगा। She is the most beautiful of all girls, other का यूज नहीं करते हैं, तो यह सेंटेंस गलत है, नीचे वाला सेंटेंस सही है। जैसे Navneet is the tallest of all other, तो गलत हो जाएगा। Navneet is the tallest of all students, okay, तो इस तरह का सही हो जाएगा। अब आगे नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं, नेक्स्ट कंसेप्ट समझ लेते हैं जो क्या कर लिखा हुआ है। सुपरलेटिव डिग्री के वाक्यों में अदर का प्रयोग नहीं होता है, समझ गए। जैसे he is the best of all other boys in the class, तो गलत हो जाएगा। He is the best of all the boys in the class, all other नहीं हो सकता, ऑल द बॉयज हो सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह का आपको ध्यान देना है। अब चलिए लिखा हुआ है जब दो वस्तुओं की तुलना कंपैरिजन की जाती है तो दिए गए वाक्य में उन वस्तुओं की तुलना स्पष्ट क्लियर होनी चाहिए। जब दो वस्तुओं के बीच में तुलना की जाती है, यहाँ से क्वेश्चन हर बार परीक्षा में आता है, हर बार परीक्षा में आता है। किसी भी कंपटीशन में आप जाएंगे यहाँ से क्वेश्चन ना बने, यह असंभव है, इम्पॉसिबल है। लिखा है the climate of Ranchi is better than Patna, तो गलत हो जाएगा सेंटेंस। क्या लिखना पड़ेगा, the climate of Ranchi is better than that of Patna, than that लिखना है। माने क्लाई-, पटना के क्लाइमेट से रांची क्लाइमेट क्या है, अच्छा है। अब नीचे लिखा हुआ है his shoes are better than you, तो गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। His shoes are better than yours, है ना, हिज का कंपेरिजन योर्स से किया गया, उसका तो उसको। His shoes are better than of your shoes, इस तरह से भी हो सकता है। The rooms of this flat are more comfortable than that of that flat, wrong हो जाएगा। This room of this flat are more comfortable than those of that flat, क्योंकि इसमें जो है बहुत ज़्यादा रूम की बात हो रही है। इस रूम के, रूम्स के, इस फ्लैट के जो रूम्स हैं, ठीक है ना, तो इस तरह से आपको ध्यान देना होगा। चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। Thank you for watching this class. मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको क्लास बहुत अच्छा लगा होगा। आगे के हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है ट्रांसफॉर्मेशन। थैंक यू और जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।